हेलो फ्रेंड्स, cdp के इस सेशन में आपका स्वागत है। आज हम learning यानी अधिगम टॉपिक को कवर करेंगे। इसके कुछ हम एमसीक्यूज करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन है, सीखने के मुख्य नियम के प्रतिपादक कौन है? आपके सामने पहला ऑप्शन है कोहलर, बी ऑप्शन है थॉर्नडाइक, सी ऑप्शन है स्किनर एंड डी ऑप्शन है क्रो एंड क्रो। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कोहलर यानी ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, सीखने के प्रयत्न एवं भूल सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? Option number A Kohler, option number B Skinner, option number C Thorndike and option number D Hull. यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी थॉर्नडाइक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कौन सीखने का मुख्य नियम नहीं है? ऑप्शन नंबर ए तत्परता का नियम, ऑप्शन नंबर बी अभ्यास का नियम, ऑप्शन नंबर सी प्रभाव का नियम एंड ऑप्शन नंबर डी बहुक्रिया अनुक्रिया का नियम। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बहुक्रिया का नियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सी एल हल संबंधित हैं किससे? ऑप्शन नंबर ए उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत से, ऑप्शन नंबर बी संबद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत से, ऑप्शन नंबर सी अंतर्दृष्टि के सिद्धांत से एंड ऑप्शन नंबर डी प्रबलन के सिद्धांत से। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन प्रबलन के सिद्धांत से। हल जो है वो प्रबलन के सिद्धांत से संबंधित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सीखने में तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम तथा प्रभाव का नियम प्रतिपादन किसने किया है? Option number A Thorndike, option number B Pavlov, option number C Skinner ने, option number D Crow and Crow ने। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा थॉर्नडाइक ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सीखने के क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? Option number A Thorndike, option number B Hull, option number C Pavlov, option number D Skinner. यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा Skinner, option number D. Next question करते हैं। सी, स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, ठीक है, किसने परिभाषित किया है? ऑप्शन नंबर ए स्टाइडर ने, ऑप्शन नंबर बी वुडवर्थ ने, ऑप्शन नंबर सी जेम्स ने, ऑप्शन नंबर डी नन ने। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन जेम्स ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सीखने के सूझ सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? सूझ सिद्धांत, इसको अंतर्दृष्टि का सिद्धांत भी कहते हैं, insight theory and Gestalt theory के नाम से भी इसे जानते हैं। Option number A insight theory यानी अंतर्दृष्टि, ठीक है।
अंतर्दृष्टि का सिद्धांत एंड इसे गेस्टाल्ट थियरी के नाम से भी जानते हैं। चलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे गक्स है, ऑप्शन नंबर बी स्किनर है and option number C Kohler है, लास्ट ऑप्शन है डी पावलोव। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? कोहलर, सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। पावलोव संबंधित है ऑप्शन नंबर ए शास्त्रीय अनुबंध से, ऑप्शन नंबर बी उद्दीपक प्रक्रिया सिद्धांत से, ऑप्शन नंबर सी सूझ के सिद्धांत से एंड ऑप्शन नंबर डी भूल एवं त्रुटि के सिद्धांत से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा शास्त्रीय अनुबंध से। पावलोव किससे संबंधित है? शास्त्रीय अनुबंध से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। आपके सामने दसवां क्वेश्चन है, क्रिया प्रसूत अनुबंध अधिगम की एक प्रक्रिया है जिसमें सतत या संभावित अनुक्रिया होती है। ऐसे समय क्रिया प्रसूता की शक्ति बढ़ जाती है। यह किसका विचार है? देखिए क्रिया प्रसूत अनुबंध का जो सिद्धांत है वो किसने दिया है? स्किनर ने दिया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता ही सीखने की उत्तरदायी होती है, यह कथन किसका है? अभिप्रेरणा से उत्पन्न। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपके सामने Binet, option number C B Douglas, option number C B F Skinner and option number D इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बी एफ स्किनर ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। आपके सामने बारहवां क्वेश्चन है, ट्वेल्थ, कोहलर का प्रयोग सिद्धांत सीखने के किस सिद्धांत से संबंधित है? जो कोहलर का प्रयोग है जो सीखने के किस सिद्धांत से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए सूझ से, ऑप्शन नंबर बी अनुक्रिया से, ऑप्शन नंबर सी अनुकरण से एंड ऑप्शन नंबर डी प्रयत्न भूल से। तो आपके सामने आंसर नंबर ए सूझ से। ठीक है, कोहलर का जो सीखने का सिद्धांत है वो सूझ से संबंधित है, इनसाइट से संबंधित है। ठीक है, अंतर्दृष्टि से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया द्वारा होता है, यह किसका कथन है? ऑप्शन नंबर ए हल का, ऑप्शन नंबर बी बिने का, ऑप्शन नंबर सी सिम्पसन का and option number D Ward का। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ए हल का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ई एल थॉर्नडाइक ने सन 1913 यानी 1913 में अपनी पुस्तक शिक्षा मनोविज्ञान में सीखने के एक नवीन सिद्धांत का प्रतिपादित किया था जिसे निम्न कई नामों से जाना जाता है। कौन सा सिद्धांत इसमें से थॉर्नडाइक का नहीं है? ऑप्शन नंबर ए थॉर्नडाइक का संबंधवाद, ऑप्शन नंबर बी उद्दीपक प्रतिक्रिया सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी सीखने का संबंध सिद्धांत, ऑप्शन नंबर डी प्रबलन का सिद्धांत। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा प्रबलन का सिद्धांत। ये थॉर्नडाइक का सिद्धांत नहीं है।
ये किसका है? ये हल का है। ठीक है, प्रीवियस क्वेश्चन हम कर चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। निम्न में से सीखने के नियमों का प्रतिपादन किसने किया है? ऑप्शन नंबर ए रॉस ने, ऑप्शन नंबर बी स्किनर ने, ऑप्शन नंबर सी थॉर्नडाइक ने and option number D Crow and Crow ने। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी थॉर्नडाइक। चलिए इसी के साथ सेशन को समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।